तेरा वचन मेरे पाउं के लिए दीपकी है और मेरे मार्क का वो जी आला है तेरा वचन मेरे पाउं के लिए दीपकी है पहला पाथ प्रेरी चरित अध्याई 25 बचसंक्या 13 से 21 तक राजा अकरिपा और बेरनेस केसरिया पहुँचे और फेलिक्स का अभिबादन करने लगे वे वहां कई दिन रहे और इस बीच फेस्तुस ने पॉलूस का मामला राजा के सामने प्रस्तुत करती हुए कहा फेलिक्स यहां एक व्यक्ती को बंदी ग्रह में छोड़ गया है जब मैं येरुशलम में था तो महायाज को तथाने ताउने उस पर अभियोग लगाया और निवेदन किया कि उसे दंडाग्या दी जाए मैंने उत्तर दिया जब तक अभियोग्त को अभियोग्यों के आमने सामने ना खड़ा किया जाए और उसे अभियोग के विशे में सफाई देने का अफसर ना मिले तब तक किसी को प्रसंद करने के लिए अभियोग्त को उसके हवाले कर देना ये रोमियो की प्रथा नहीं है इसलिए वे यहां आए और मैंने दूसरे ही दिन अदालत में बैठ कर उस व्यक्ति को भुला भीजा किन्तु जिन अपराधों का मुझे अनुमान था उनके विशे में उन्होंने उस पर कोई अभियोग नहीं लगाया उन्हें केवल अपने धरम से समंधित कुछ बातों में उसमें मतभेत था और ये शु नामक एक व्यक्ति के विशे में जो मर चुका है किन्तु पॉलूस जिनके जीवित होने का दावा करता है मैं ये बाद विवाद सुनकर असमंजस में पढ़ गया इसलिए मैंने पॉलूस से पूछा कि क्या तुम ये रुशलम जाने के लिए तैयार हो जिससे वहाँ इन बातों के विशे में तुम्हारा न्याई किया जाए किन्तु पॉलूस ने आवेदन किया कि समराट का फैंसला हो जाने तक उसे बंदी ग्रह में रहने दिया जाए इसलिए मैंने आदेश दिया कि जब तक मैं उसे कैसर के पास ना भीजू तब तक वे बंदी ग्रह में रहे ये प्रभू की वानी है एश्वर को धन्यवाद बजन अनुवाक्य प्रभू ने स्वरग में अपना सिंगासन सापित किया है मिरी आत्मा प्रभू को धन्य कहे मेरा सर्वस्व उसके पवित्र नाम की स्तुति करे मिरी आत्मा प्रभू को धन्य कहे और उसके वर्दानों को कभी नहीं भुलाए अनुवाक्य प्रभू ने स्वर्ग में अपना सिंगासन स्थापित किया है अकाश पित्वी के उपर जितना उंचा है उतना महान है अपने भक्तों के प्रती प्रभू का प्रेम पूर्व पच्छिम से जितना दूर है प्रभू हमारे पापो को हमसे उतना दूर कर देता है अनुवाक्य प्रभू ने स्वर्ग में अपना सिंगासन स्थापित किया है वे समस्त विश्व का शाशन करता है प्रभू के शक्तिशाली स्वरगदूत उसकी वानी सुनते ही उसकी आग्याओं का पालन करते हैं वे सब की सब प्रभू को धन्य कही अनुवाक्य प्रभू ने स्वर्ग में अपना सिंगासन स्थापित किया है जैखुश आलेलुया अनुवाक्य आलेलुया पवितरात्मा तुमें सब कुछ समझा देगा मैंने तुमें जो कुछ बताया वे उनका समर्ण दिलाएगा अनुवाक्य आलेलुया संत योहन के अनुसार पवितरे सुसमाचार अध्याए 21 पदसंख्या 15-19 येशु अपने शिशों के सामने प्रकट हुए जल्पान के बाद उन्होंने सीमौन पेतरुस से कहा सीमौन योहन के बुत्र क्या तुम इनकी अपेक्षा मुझे अधिक प्यार करते हो उसने उन्हें उत्तर दिया जी हाँ प्रभू आप जानते हैं के मैं आप को प्यार करता हूँ उन्होंने पेतरुस से कहा मेरे मेमनों को चराई येशु ने दूसरी बार उसे कहा सीमौन योहन के बुत्र क्या तुम मुझे प्यार करते हो उसने उत्तर दिया जी हाँ प्रभू आप जानते हैं के मैं आपको प्यार करता हूँ उन्होंने पेत्रुस को से कहा मेरी भेडों को चराओ येश्व ने तीसरी बार उससे कहा सिमोन योहन के पुत्र क्या तुम उससे प्यार करते हो पेत्रुस को इससे दुख हुआ कि उन्होंने तीसरी बार उससे ये पूछा क्या तुम मुझे प्यार करते हो और उसने येशु से कहा प्रबू आपको तो सब कुछ मालूम है आप जानते हैं कि मैं आपको प्यार करता हूँ येशु ने उससे कहा मेरी भेडों को चराओ मैं तुम से कह देता हूँ जुवानी में तुम स्वयम अपनी कमर कसकर जहां चाहते थे वहां गूमते फिरते थे लेकिन भुढ़ापे में तुम अपने हाथ फैला दोगे और दूसरा व्यक्ति तुम्हारी कमर कसकर तुमें वहां ले जाएगा जहां तुम जाना नहीं चाहते इन चब्दों से येशु ने संकेत किया कि किस प्रकार की मृत्यु से पेत्रुस दुवारा इश्वर की महिमा का विस्तार होने वाला है येशु ने अंतमे पेत्रुस से कहा मेरा अनुसरन करो ये प्रभु का प्वित्रे सु समाचार है ख्रीस्त की जय